नापपूर मदे काल रात्री दोन ते सकली पाच प्रचंड मुठा पाउस हला ढग फूटी सद्रुष पाउसाची चा वेग आणी पाउसाची तीवरता होती जवड़ पास यह चार तासा मुदे 109 mm प्रचंड पाउस जाला है त्यातले 90 mm हा केवड दोन तासा धरेला है त्यामा यही प्रचंड तीवरता ही अपलेला त्याटिकाणी पाईला मियाली यामले विशेष्ता अंबाजरी तलाउस हो है हाँ ओर्फ्लो जाला आणी येचा ओ जामले नाग नदीला मोठया प्रमाणात पूर आलयासर की श्तिति जाली आहले नाग नदीचे किनार्या वळ जी कई ते डिकाणी सगे लेआउट साहे त्यातले विशेश्टा जे थोड़े खाल्चा भागाता हे या डिकाणी खुब मोठा प्रमणात पाणी ते डिकाणी भरला अतिकले अम्बाजरी लेआउट सेल, वर्मा लेआउट सेल, किमा कारपरेशन कॉलनी सारखा एरिया सेल, शंकर नगर सारखा एरिया सेल इतपासनत रगदी पुर्वा नाकपुर दक्षिन नाकपुर नंदनवन परेंत, ये सगल नागनदी चा दोनी बाजुला, जाजा भागा मदे खोल एरिया आहे, त्या सगया भागा मदे पाणी शेरल, विशेश्ता ग्राउन फ्लोर जो आहे, हाँ पूर्ण ते डिकाणी आनेकां चा फस लोर परेंत पाणी, कि मा वर परेंत पाणी गेल, मोर्भवान सारकाँ जो नाकपुर पूर्ण बुख्य बस थानक आहे, त्याधिकाणी तर अगदी बसेश्चा वर परेंत पाणी, हे शेरलेला आपण त्याधिकाणी बगितल, प्रशासन तातकाण तातकाल दोन NDRF चा टीम, दोन SDRF चा टीम आणि दोन मिल्ट्री चा टीम अश्या सहा टीम तैडिकानी तैनात के लिया NDRF आणि SDRF नी रेस्क्यो अपरेशन के लो जी कई अपन एक आर्मी ची टीम होती ततली कि एक टीम अपन वापर ले आता ते दोनी टीम स्टैनबाइट हो लेले आहे अध्यारेफ आणि SDRF अध्यापई तैडिकानी काम करता है जवल पास चार्षे नागरीकान बाहर काडनिया तालेवा ह técnica काम करता है तातक्पूरती निवारे ची विवस्ता ही ठीकानी कर्निया तालेली आहे अणि यवनाची बगरे GK सोय आए ती तैकानी कर्निया तालेली आहे आता तस पाणी होड़ो उसराईला लागलेला है पन अध्यापही बर्याश्या बागा मदे पाणी आपलेला त्याडिकाने पाहला मियुत। विशेश्ता जेके अपले रिस्क्यू ऑपरेशन है तेचा मदे जेके शंकर नगर्चा करण बधिर विद्ध्याले आहे तिथल्या मुलानना बाहर काड़न एक चांगला ऑपरेशन त्याडिकाने टीम्स नी केलेला है एलेडी कोलेज आहे तिथल्या मुली जाहे तेनना रिस देलानना आता सुट्टी देना तालेल आहे आणि प्रशासन पूर्णपणे जागरू कसून त्याडिकाने पाहने करून पंचे नामे करण तात्पूर्ती मदत उडची मदत या सगया गुष्टी या आता तरना तेता है एचा मदे एकों 17 जनावरांचा मुरुक्तिव जा जनती असनार है कि कुणी ही अफवानवर विश्वास्थि ऴूने प्रशासन पूर्णपणे जागरू काहे आनि पुछले परसिरी चे अड्चनस अचलिकानी सधा वा करमांजिय मी शकाल पासना पूर्णपणे पहाटे पासना प्रशासना चा तच्न ऑड़ या आता टे आ में भी दिखिल थे ना बनत मार्गश धर्षियन जी करें ते करतु है नकूला चन्दशीकर बावन कोई जी आपले तैटिकानी आफिए और यहां थे अन्य चाहि बावन कोई जी सवता है सगय भागाचा दावरा करता है तें चछी तेम देखिल आमची जीका धि दावरा करते तक प्रखने प्रखने के लाद में जाना है। कि आपट माजे लोस्टी ए चंदित जोष्यानी आपके लोकाना जाके अड़के कना सोर्डना सा प्राहिक में करता है। संद्यकाई में जाना है। माजी लोका नाविननती है कि कुणी कुछले आफ़ानोर विश्मास्ट होगे अज अज सुबह दो बजे से पाज बजे के बीच नागपूर में भारी बरसात हुई और दो इन 4 गंटों में 109 mm भारिश हुई है और उसमेंसे भी 90 mm भारिश मात्र 2 गंटे में हुई है तो जिस प्रकार से लेकिन उसी तीवरता से बारिश नागपूर में हुई और इसके करण वहां का जो नागपूर का जो अमबाजरी तालाब है यह ओवर्फलो हुआ है और इसका ओवर्फलो का सारा पनी नाग नदी में जाता है जिसके दोनों तरफ नागपूर बसा हुआ है नाग नदी में भी बाड़ की स्तिती आई इसके कारण दोनों और जो निचले एरियास है इसमें बहुत पानी भरा लोगों का नीचे का फ्लोर पूरा पानी से भरा लोगों को उपर के फ्लोर पर जाना पड़ा रिस्क्यू ऑपरेशन भी चलाने पड़े विशेश रूप से मोरभॉन जैसी जगह जो हमारा में बस्टैंड है वहाँ पर तो जो बसे से उसके उपर तक पानी भर गया था जो एक वहाँ डिफेंड़म स्कूल है उसके बच्चों को बाहर निकाला गया रिस्क्यू किया ग पुल मिलाकर रिस्क्यू आपरेशन सुबह से किया गया उसमें दो एंडरेव की टीम में रही दो आर्मी की टीम में भी तेनात्ति एक टीम को कुछ समय के लिए इस्तेमाल भी किया गया बाद में उनको स्टैंडबाइ पर रखा गया है और इसमें एक महि ब्रुत हुई है और 14 जानवर यह मुरूत हुए लोगों का माल का नुकसान काफी बड़े पैमाने पर हुआ है अभी रिस्क्यों रिलीफ कैम्प तैयार किया गया है साड़े चार सो पार सो लोगों को बाहर निकाल कर उस कैम्प में रखा गया है उनकी सारी विवस्ताय की गई है और वहाँ पर बाड़ पड़ीतों को जो मदद करने की आवशक्ता है वो करने की शुरुआत भी की गई